स्वागत के इस उपक्रम को हम यहीं विराम देते हैं। पुष्पों हमारे स्नेह सम्मान के प्रतिमानों से स्वागत कर हुए हम अभिभूत मन के स्वागत के भावों को स्वागत वाणी में अपने शब्दों के माध्यम से व्यक्त करने के लिए ससम्मान आमंत्रित कर रही हूँ। परम श्रद्धेय राकेश सिंह सर, मंत्री लोक निर्माण विभाग मध्य प्रदेश शासन को स्वागत भाषण हेतु ससम्मान आमंत्रित है। परम श्रद्धेय माननीय राकेश सिंह सर।
बोलिए भारत माता की। अरे भाई, हमारे बीच में एक ऐसे व्यक्तित्व मौजूद हैं जिन्होंने केवल जबलपुर और महाकौशल नहीं, संपूर्ण मध्य प्रदेश को विकास की दृष्टि से ऊंचाइयों पर पहुंचाया, माननीय नितिन गडकरी जी। जो बोलिए मेरे साथ, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। आज के कार्यक्रम में हम सबके बीच में उपस्थित एक ऐसा व्यक्तित्व माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत विकास की जिन ऊंचाइयों को छू रहा है उसके प्रत्यक्ष दर्शन करना हो तो देश और प्रदेश की सड़कों को देख लो, जिनका विजन, जिनका निर्माण माननीय गडकरी जी के कुशल मार्गदर्शन में हुआ है। मैं चाहूंगा तालियों की गड़गड़ाहट के साथ में उनका अभिनंदन और स्वागत हम करें। मंच पे विराजमान बाबा महाकाल के भक्त, मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री और विकास ही जिनका विजन है और जिनके नेतृत्व में हम सभी मध्य प्रदेश को विकास के साथ-साथ माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय गडकरी जी के विजन से साक्षात्कार कराते हुए निरंतर आगे बढ़ रहे हैं, ऐसे माननीय मोहन यादव जी हमारे बीच में हैं। तालियों के साथ में उनका भी अभिनंदन हम सभी यहां पर करें, जोरदार तालियों के साथ। मंचासीन मध्य प्रदेश के यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष, खजुराहो से सांसद माननीय विष्णु दत्त शर्मा जी, तालियों के साथ में उनका भी अभिनंदन हम सभी करें। मंचासीन केंद्रीय मंत्री माननीय वीरेंद्र कुमार जी, केंद्रीय राज्य मंत्री माननीय फग्गन सिंह जी, मंच पे विराजमान सांसद बहन सुमित्रा वाल्मीकि जी, मंचासीन पूर्व केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश में मेरे साथी मंत्री सम्मानीय प्रहलाद पटेल जी, मंच पे विराजमान राज्यसभा से सदस्य सम्मानीय कैलाश जी, मंच पे उपस्थित सांसद भाई राजबहादुर सिंह जी, सम्मानीय वरिष्ठ विधायक अजय विश्नोई जी, सम्मानीय सांसद ढाल सिंह जी, विधायक सम्मानीय सुशील तिवारी इंदू जी, सम्मानीय अशोक रोहाणी जी, सम्मानीय अभिलाष पांडे जी, हमारे दोनों अध्यक्ष द्वय भाई प्रभात साहू जी, भाई रानू तिवारी जी, विधायक भाई नीरज सिंह जी, विधायक भाई संतोष बरकड़े जी, हमारे नगर के महापौर भाई अन्नू जी, डॉक्टर जामदार जी और मंच पर उपस्थित हमारे सभी सम्मानीय विधायकगण, जनप्रतिनिधिगण, पदाधिकारीगण, चूंकि समय की कमी है तो मैं क्षमा चाहता हूं, सभी का नाम नहीं ले पा रहा हूं, और बड़ी संख्या में यहां सामने उपस्थित सभी सम्मानी जन। चल रहा है। आज इस समारोह में जब एकत्रित हुए हैं, माननीय गडकरी जी हमारे बीच में आए हैं, तो लगभग 2102 करोड़ रुपए लागत से एक सौ उनहत्तर किलोमीटर लंबाई के राष्ट्रीय राजमार्गों की छह परियोजनाओं का जहां शिलान्यास हो रहा है, वहीं दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से अंठावन किलोमीटर लंबाई की तीन परियोजनाओं का लोकार्पण होने जा रहा है और सभी की पूरी लागत दो हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए है। निश्चित ही इनसे मध्य प्रदेश और राज्य के आर्थिक, सामाजिक और औद्योगिक विकास को गति मिलने वाली है। अभी-अभी बाईस जनवरी को देश में आध्यात्म और आस्था की एक नई अलख जगी है। प्रभु श्री राम मंदिर में विराजमान हुए हैं साढ़े पांच सौ वर्षों के पश्चात। पूरा देश राममय है और उसी के साथ-साथ रामराज और रामकाज की शुरुआत भी हुई है। और हम कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश देश का एक ऐसा राज्य है जहां दो ज्योतिर्लिंग हैं। मां नर्मदा जी के आंचल में दर्जनों पर्यटन के केंद्र हैं। जबलपुर के चारों तरफ पर्यटन के बड़े-बड़े ऐसे केंद्र हैं जिनकी समानता देश में आसानी से हमें मिलती नहीं। और मध्य प्रदेश के लिए वो दिन हमेशा से खुशियों से भरा हुआ होता है, सौगातों का होता है, जिस दिन माननीय गडकरी जी का आगमन मध्य प्रदेश की धरती पर और जबलपुर पर होता है।
आज यहाँ के कार्यक्रमों में सौगातों के पश्चात bhopal में भी वे सौगातें मध्य प्रदेश को देने वाले हैं। अनेकों सौगातें मध्य प्रदेश में माननीय गडकरी जी ने दिए। मुझे याद है कि 3 दिसंबर 2017 को जब आप आए थे तो मध्य प्रदेश के सबसे लंबे एलिवेटेड रोड यानी फ्लाईओवर की सौगात आपने दी थी, जिसे मध्य प्रदेश ही नहीं देश के अनेक राज्यों का सबसे बड़ा फ्लाईओवर माना जाता है। आज जबलपुर के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। इसके साथ-साथ देश की दूसरी सबसे बड़ी रिंग रोड, जिसकी लंबाई 112 किलोमीटर है, लगभग 3000 करोड़ से ज्यादा, लगभग 4000 करोड़ के आसपास की लागत की वो रिंग रोड, जिसमें दो लॉजिस्टिक पार्क बनने जा रहे हैं, आइकॉनिक ब्रिज बनने जा रहा है, ये सौगात भी माननीय गडकरी जी की ही इस जबलपुर को देन है, एक ऐसी देन जिसको जबलपुर हमेशा याद रखेगा। जबलपुर में आपने जबलपुर से मां नर्मदा जी के उद्गम स्थल अमरकंटक होते हुए बिलासपुर तक नया नेशनल हाईवे भी दिया। जबलपुर में यहां के यातायात को देखते हुए आपने रोपवे की सौगात भी जबलपुर में दी है, जिसमें जबलपुर के रेलवे स्टेशन के पास से सदर गोरखपुर होते हुए, छोटी लाइन फाटक होते हुए मां नर्मदा जी के यानी गौरी घाट तक और उस पार तक जाने की सुविधा मिलने वाली है। अनेकों स्टेशंस बीच में होंगे। उसी तरह बड़ा फुहारा से शुरू होकर, सिविक सेंटर से शुरू होकर बड़ा फुहारा, बलदेव बाग, दमोह नाका होते हुए आधारताल तक की दूसरी सौगात भी आपने ही दी है। और ये दोनों रोपवे, मुझे बताते हुए खुशी है कि देश में वाराणसी के बाद जबलपुर ऐसा शहर होगा जहां ये रोपवे ट्रांसपोर्ट सिस्टम का हिस्सा होंगे। ये बहुत बड़ी सौगात माननीय गडकरी जी के माध्यम से जबलपुर को प्राप्त हुई है। आज रीवा से लखनादौन हाईवे से होते हुए अगर जबलपुर नागपुर जाना हो तो मात्र साढ़े तीन घंटे में पहुंचा जा सकता है। जबलपुर से bhopal जाना हो तो केवल चार घंटे में पहुंचा जा सकता है। विकास के ऐसी ऐसी सौगातें माननीय गडकरी जी के द्वारा प्राप्त की गई हैं जिनके बारे में कभी पहले सोचा भी नहीं गया था। माननीय गडकरी जी, आप महाराष्ट्र में लोक निर्माण मंत्री भी रहे हैं और लोक निर्माण मंत्री रहते हुए आपने जो विकास के कीर्तिमान स्थापित किए, उसके कारण से आपका वह कार्यकाल देश के सभी लोक निर्माण मंत्रियों के लिए जो अलग-अलग राज्यों में हैं, उन सभी के लिए एक ऐसा माइलस्टोन हो गया है कि जिस तक पहुंचना हर कोई चाहता है, लेकिन आपके मार्गदर्शन के बिना वहां तक पहुंचा नहीं जा सकता। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मध्य प्रदेश को आपका वो मार्गदर्शन हमेशा प्राप्त होता रहेगा।
माननीय गडकरी जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने रीवा में नहर के ऊपर और नहर के नीचे दोनों ही जगह सड़कें बना दी और ये भारत का पहला कृत्रिम जल सेतु है जिसके नीचे सुरंग और ऊपर बाण सागर नहर है और उसके ऊपर सड़क भी बनी हुई है। माननीय गडकरी जी, माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में मैं इतना ही आह्वान करना चाहता हूं, आग्रह करना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश का लोक निर्माण विभाग लोक निर्माण से लोक कल्याण की ये यात्रा आपके मार्गदर्शन में अबाध गति से पूरा कर सके। विकास की वो इबारत जो मध्य प्रदेश में आपके सपनों के अनुसार लिखा जाना चाहिए, माननीय मुख्यमंत्री मोहन यादव जी जिसके लिए संकल्पित हैं, वो यात्रा हम सभी मिलजुल कर पूरी कर सकें, इसके लिए आपका मार्गदर्शन हमें हमेशा प्राप्त होगा, ऐसा मुझे विश्वास है। आज कुछ छोटी-छोटी बातें भी आपके सामने मैं रखना चाहता हूं। आपने जबलपुर से अमरकंटक तक का जो नया नेशनल हाईवे दिया है, अमरकंटक और अमरकंटक से बिलासपुर, उसके बीच में थोड़ा सा एक तीन किलोमीटर का पैच है, यदि उसको भी प्रोजेक्ट में शामिल कर लिया जाए, वहां केवल आठ फीट की रोड अभी है, तो यह अत्यंत व्यवहारिक होगा और न केवल अमरकंटक जाने वालों बल्कि बिलासपुर तक जाने वालों के लिए भी वो अत्यंत सुगम हो जाएगा। जबलपुर में जो अभी आपने रिंग रोड दिया है, कुछ कारणों से उसमें एयरपोर्ट की जो कनेक्टिविटी थी वो फिलहाल अभी नहीं है, और इसलिए अगर उससे रिंग रोड से अमझर वाले चौराहे से लेकर और एयरपोर्ट तक की कनेक्टिविटी आप हमें देते हैं, जिसकी लंबाई मात्र तेरह किलोमीटर है, तो ये रिंग रोड भी सार्थक हो जाएगी और आसपास के शहरों से आने वाले वो लोग जिन्हें सीधे एयरपोर्ट जाना है उनके लिए भी अत्यंत आसान हो जाएगा। अभी जबलपुर से रायपुर के बीच में फोर लेन रोड नहीं है, कहीं से भी जाना हो तो या तो सिवनी नागपुर होकर जाना हो या किसी दूसरी टू लेन रोड का सहारा लेकर जाना होता है। अभी जो प्रस्तावित सड़क है लखनादौन से छपारा, सिवनी, बालाघाट, रजेगांव होकर रायपुर, इसका डीपीआर लगभग पूर्णता पर है और यह सिक्स लेन रोड बनने जा रही है। आपका आशीर्वाद इसको मिले और इसका डीपीआर अगर जल्दी फाइनल हो जाए तो जबलपुर से लखनादौन तक फोर लेन रोड है, सीधे रायपुर तक जबलपुर कनेक्ट हो जाएगा और एक नया मार्ग रायपुर तक पहुंचने का जबलपुर को मिलेगा, जो जबलपुर और महाकौशल के विकास की दृष्टि से अत्यंत उपयोगी होगा। मांग बहुत सारी है। माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हम आपसे मिलकर एक बार अपनी सारी मांगों को आपके सामने रखेंगे, आपसे मार्गदर्शन लेंगे और उसके बाद उस दिशा में आगे बढ़ेंगे। हृदय की गहराइयों से आपसे दी हुई, आपसे प्राप्त हुई सौगातों के लिए मैं जबलपुर और महाकौशल और मध्य प्रदेश की तरफ से आपके प्रति आभार प्रकट करता हूं। मैं ये जानता हूं कि आप जैसा व्यक्ति नहीं होता तो ये जो सौगातें हैं ये कभी भी जबलपुर और महाकौशल को प्राप्त नहीं हो सकती थी। हृदय की गहराइयों से इसके लिए आपका आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।